हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों आज हम DElEd 2nd Semester 5th paper सामाजिक अध्ययन देखेंगे, इसका लघु उत्तरीय प्रश्न। तो दोस्तों यहाँ पर ये राजन सीरीज का प्रश्न है। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन शुरू करने से पहले हम आपको इन्फॉर्म करना चाहते हैं कि आपका राजन सीरीज का ही सेकेंड पेपर प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास का लघु उत्तरीय प्रश्न और पवन सीरीज इंग्लिश का शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन के टोटल पार्ट हमने 17 बनाए हुए जो लघु उत्तरीय प्रश्न है, तो ये सारे आपके कंप्लीट हो चुके हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। और साथ ही दोस्तों इस चैनल की प्लेलिस्ट में ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, तो आपको जहाँ भी सुविधा हो वहाँ से आप अपनी स्टडी कर सकते हैं। तो ये है आपका पार्ट नंबर 9, इसके पहले हम 8 पार्ट तक दे, देख चुके हैं। तो दोस्तों चलिए देखते हैं, इसमें क्वेश्चन है, हमारे देश के लिए संविधान क्यों महत्वपूर्ण हो, ये आपके डीएलएड 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों अगर हम बात करें हमारे द, हमारा देश एक विशाल देश है, इसमें विभिन्न जाति धर्म संस्कृति के लोग रहते हैं। इसके धर्म भाषा साहित्य रहन सहन वेशभूषा खान पान आदि में अंतर है। देश को एक तथा अखंड रखने के लिए, देश का विकास के रास्ते पर आगे ले जाने के लिए, अधिकारों की रक्षा के लिए, संघीय व्यवस्था को सफल बनाने के लिए तथा लोकतांत्रिक व्यवस्था के सफल संचालन के लिए संविधान की बहुत आवश्यकता है। तो दोस्तों यहाँ पे तो क्वेश्चन है कि हमारे देश के लिए संविधान क्यों आवश्यक है। किसी भी देश के लिए संविधान बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि दोस्तों संविधान ही एक सूत्र है जो लोगों को एकता में बांधे रखता है। लो, लोग उसे अपना गणतंत्र समझकर ही उसे उस एकता के सूत्र में बंधे रहते हैं और देश की अखंडता की रक्षा करते हैं। ऐसा ही हमारे देश का भी संविधान है। बिना संविधान के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक तथा धार्मिक क्षेत्र में स्थिरता और विकास संभव नहीं हो सकता है। संविधान ही पूरे देश को निर्देशित करता है। तो दोस्तों देखिए, बिना संविधान के कोई भी निर्देशित नहीं हो सकता, कोई भी नागरिक देश का। तो एक तरह से संविधान देश की जनता के लिए निर्देशन का काम करता है कि वो लोगों को उनके कर्तव्यों को याद दिलाता है, उनके अधिकारों को याद दिलाता है और साथ ही जो भी व्यक्ति या जो भी नागरिक देश में किसी भी तरह के कानून को तोड़ते हैं उन्हें उस कानून की सज़ा दिलाने में भी संविधान बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो दोस्तों इस तरह से हम कहें तो संविधान हमारे देश के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये क्वेश्चन हो गया। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए 42 है, कृषि विकास हेतु सरकार द्वारा अपनाए जाने वाले किन्हीं दो उपायों के बारे में लिखिए। तो दोस्तों यहाँ पर उत्तर है नंबर 1 है, कृषि द्वारा कृषि विकास हेतु सरकार द्वारा अपनाए जाने वाले दो उपाय में से पहला है भूमि सुधार और दूसरा हरित क्रांति को सफल बनाने हेतु प्रयास। तो दोस्तों यहाँ पर ये दो मेन सरकार के द्वारा अपनाए जाने वाले दो उपाय हैं दोस्तों, जिसमें भूमि सुधार करके सरकार सरकार के माध्यम से भूमि सुधार करके भूमि को उपजाऊ बनाया जा सकता है और साथ ही अगर भूमि उपजाऊ होगी तो देश में खाद्यान्नों की पूर्ति सही ढंग से हो पाएगी। और साथ ही अगर हम बात करें हरित क्रांति की, तो हरित क्रांति के माध्यम से हरित क्रांति को सफल बनाने हेतु प्रयास करने से सरकार कहीं ना कहीं जो देश में खाद्यान्न की पूर्ति है उसका जो वितरण है वो सही ढंग से होगा और साथ ही जो उपज का प्रतिशत है वो अधिक होगा, जिससे कि देश की आर्थिक उन्नति में वृद्धि होगी। और साथ ही अगर हम बात करें तो जनसंख्या धीरे धीरे बढ़ रही है, तो जनसंख्या के वितरण के लिए, जनसंख्या के खाद्यान्न की पूर्ति के लिए भी हरित क्रांति को सफल बनाना सरकार के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। तो दोस्तों अब हम देखते हैं इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 43 हर्ष के साहित्य के प्रति प्रेम पर प्रकाश डालिए। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें हर्ष से, इसके पहले जब हम लोग ह्वेन सांग से रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ रहे थे तो ह्वेन सांग जो कि एक चीनी यात्री था जो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था और वो पंद्रह वर्षों तक भारत में रहा। तो दोस्तों उसने ही हर्ष के विषय में बहुत सारे, बहुत ही प्रशंसा की थी और उसने बताया था कि वो अपने दिन के तीन भाग को, अपने दिन को पूरे तीन भागों में डिवाइड करके रखता था और पहले भाग को वो शासन संबंधी कार्यों में लगाता था, बाकी दो भाग को वो धार्मिक कार्यों में, अच्छे कार्यों में लगाता था। तो इसी तरह से उसके बारे में अगर हम बात करें तो उसने अपने आय के भी चार हिस्से रखे थे कि जो भी राज्य की जो आय थी, जो इनकम थी, उसको भी उसने चार हिस्सों में रखा था, जिसमें पहला इनकम वो समाज या फिर हम बोलें राज्य से संबंधित कार्यों के लिए रखता था और दूसरा हिस्सा वो सरकारी कर्मचारियों के लिए और तीसरा हिस्सा विद्वानों के लिए और चौथा हिस्सा वो दान करता था। तो इस तरह से ये सारे जो हमें विवरण मिलते हैं वो हर्ष से वो हमें ह्वेनसांग की पुस्तक सी यू की से ही मिलते हैं। इसके पहले हम लोगों ने देखा भी था। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हर्ष साहित्य प्रेमी शासक के रूप में विख्यात है। तो दोस्तों यहाँ पे चूंकि हर्ष के साहित्य प्रेम के विषय में पूछा गया है तो हर्ष साहित्य प्रेमी शासक के रूप में विख्यात है। तो चूंकि दोस्तों उसका जो इन जो उसके राज्य की इनकम थी उसका एक भाग विद्वानों के ऊपर खर्च होता था। तो एक तरह से इससे ये साफ पता चलता है कि वो विद्वानों की कितनी इज्जत करता था, कितना उनका सम्मान करता था। और यहाँ पर हम बात करें तो वह स्वयं विद्वान था तथा विद्वानों का आदर सम्मान भी करता था। हर्ष का दरबार विद्वानों से भरा रहता था। इसके शासनकाल में बाणभट्ट सर्वाधिक प्रसिद्ध था। बाणभट्ट के अलावा मयूर, मातंग, दिवाकर भी उसके दरबार में थे। बाणभट्ट के अनुसार हर्ष स्वयं काव्य में प्रवीण था। हर्ष ने प्रियदर्शिका, नागानंद तथा रत्नावली नामक तीन नाटकों की रचना स्वयं की थी। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो हर्ष बहुत ही ज़्यादा साहित्य प्रेमी था।
और दोस्तों हर्ष जो था वो हर्षवर्धन जिसको हम कहते हैं वो शिव का उपासक था। और दोस्तों हर्ष चरित्र का लेखक बाणभट्ट कभी-कभी पूछता है, तो आप जाने रहिए। और दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ और बताना चाहते हैं कि हर्षवर्धन के शासनकाल में जो ह्वेनसांग चीनी यात्री भारत आया था, वो ह्वेनसांग जो आया था भारत में वो नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने और बौद्ध ग्रंथ संग्रह करने के उद्देश्य से ही भारत आया था। हर्ष प्रतिदिन 500 ब्राह्मणों एवं 1000 बौद्ध भिक्षुओं को भोजन कराता था। ये सारी जानकारी हर्ष के विषय में आगे देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 44 है, सिकंदर लोदी की उपलब्धियां बताइए, आपके बीटीसी 2015 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों यहाँ पर सिकंदर लोदी की अगर हम बात करें तो सिकंदर लोदी एक यूनानी था। और साथ ही दोस्तों इसके पहले जब हम लोग सिकंदर लोदी के विषय में पढ़ रहे थे तो सिकंदर लोदी के विषय में बहुत सारी जानकारी देखी थी। तो दोस्तों यहाँ पर इसकी उपलब्धियों के विषय में बात करते हुए इसके पहले हम उसके विषय में कुछ जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि सिकंदर लोदी का जो गुरु था वो अरस्तु था। सिकंदर यूनान से संबंधित था और उसने भारत में गांधार शैली का उद्भव किया। और दोस्तों अगर हम बात करें तो सिकंदर का भारत पर बहुत ही महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा, जिसमें हम अगर बात करें तो व्यापारिक मार्ग की शुरुआत, जिसमें जल मार्ग और स्थल मार्ग आता, तो जल मार्ग की शुरुआत इसके एक अधिकारी, जल अधिकारी जिसका नाम था निर्याकस ने की थी। और दोस्तों नगरीकरण को बढ़ावा भी सिकंदर ने दिया था, जिसमें हमने पढ़ा था झेलम नदी के किनारे इसने निकया यानी कि विजयनगर राज्य की स्थापना की और सिंध नदी के किनारे सिकंदरिया नामक शहर की स्थापना की और मिस्र अलेक्जेंड्रिया नगर की स्थापना की थी। और दोस्तों सप्ताह के सात दिन यूनानियों की ही देन है, यानी कि सिकंदर यूनानी था। और 323 ईसा पूर्व में इराक का शहर बेबीलोन में ज्वर यानी कि टाइफाइड की वजह से इसकी मृत्यु हुई थी। और दोस्तों एक इतिहासकार विसेंट स्मिथ इसके बारे में लिखते हैं कि सिकंदर भारत में आंधी की तरह आया और चला गया। इतिहास के तिथिवार लिखने की शुरुआत भी यूनानियों के आक्रमण से ही होती है। तो दोस्तों जो इतिहास में तिथिवार लिखने का जो क्रम शुरू हुआ था वो सिकंदर के आक्रमण के बाद से ही हुआ था। तो दोस्तों ये सारी जानकारियाँ थी सिकंदर के बारे में। तो अब हम देखते हैं सिकंदर लोदी की उपलब्धियां। सिकंदर लोदी की उपलब्धियों को निम्नलिखित रूप से स्पष्ट किया जा सकता है। नंबर वन पर हम देखें, सिकंदर लोदी ने पश्चिम बंगाल तथा गंगा नदी की घाटी पर अपना आधिपत्य कर लिया था। और दूसरा हम बात करें तो उसने अपनी राजधानी दिल्ली से हटाकर नवीन नगर आगरा में बनाई थी। सिकंदर लोदी ने वस्तुओं के मूल्य घटाकर तथा उन पर नियंत्रण करके लोगों की आर्थिक स्थिति सुधारने का प्रयास किया और वस्तुओं के मूल्य को घटाकर उन पर नियंत्रण करके, जो वस्तुएं थी उन पर नियंत्रण करके उनके मूल्य पर लोगों की आर्थिक स्थिति सुधारने का प्रयत्न किया। और नंबर फोर पर हम देखें तो सिकंदर लोदी ने भूमि की माप कराकर भू राजस्व निर्धारित किया था। तो दोस्तों ये सारी उसकी उपलब्धियां थी। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमुख चार राजपूत वंशों वर्णन प्रस्तुत कीजिए। तो दोस्तों उत्तर देखते हैं यहाँ पर प्रमुख राजपूत वंश, प्रमुख राजपूत राजवंशों का विवरण निम्नलिखित है। गुर्जर प्रतिहार वंश यहाँ पर हम देखेंगे। तो दोस्तों गुर्जर प्रतिहार वंश अग्निकुल के राजपूतों में सर्वाधिक प्रसिद्ध वंश था। ये गुर्जरों की शाखा से संबंधित होने के कारण इतिहास में गुर्जर प्रतिहार कहे जाते हैं। पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल लेख में गुर्जर जाति का उल्लेख सबसे पहले हुआ था। मीर भोज इस वंश का महत्वपूर्ण शासक था। भोज के बाद महेंद्रपाल प्रथम, महिपाल प्रमुख शासक हुए थे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको गुर्जर प्रतिहार वंश में देखना है। प्रतिहार वंश का संस्थापक नागभट्ट प्रथम था। नागभट्ट प्रथम मालवा का शासक था। नागभट्ट द्वितीय को राष्ट्रकूट सम्राट गोविंद तृतीय ने हराया था। क्लियर? अब हम दोस्तों यहाँ पर बात करें प्रतिहार वंश का सबसे शक्तिशाली यानी कि सर्वाधिक शक्तिशाली एवं प्रतापी राजा मिहिर भोज था। मिहिर भोज ने अपनी राजधानी कन्नौज में बनाई थी। वह विष्णु भक्त था। उसने विष्णु के सम्मान में आदि बारह की उपाधि ग्रहण की थी। राजशेखर प्रतिहार शासक महेंद्रपाल के दरबार में रहते थे। इस वंश का अंतिम राजा यशपाल था। दिल्ली नगर की स्थापना तोमर नरेश अनंगपाल ने ग्यारहवीं सदी के मध्य में की। तो दोस्तों यह है आपके गुर्जर प्रतिहार वंश के विषय में कुछ जानकारी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मेन मेन पॉइंट क्या ध्यान रखना है कि गुर्जर प्रतिहार वंश अग्निकुल के राजपूतों में से सर्वाधिक प्रसिद्ध वंश था और गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना इसके पहले हमने बताया आपको कि नागभट्ट प्रथम ने की थी। क्लियर? और ये गुर्जरों की शाखा से संबंधित होने के कारण इतिहास में गुर्जर प्रतिहार वंश कहे जाते हैं। गुर्जरों की शाखा, यहाँ पे आपको समझने की कोशिश करनी कि गुर्जरों की शाखा से संबंधित होने के कारण ये इन्हें गुर्जर प्रतिहार कहे जाते हैं। और पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल लेख में गुर्जर जाति का उल्लेख सबसे पहले हुआ था और मिहिर भोज इस वंश का सबसे महत्वपूर्ण शासक था। इसके पहले हमने आपको बताया कि मिहिर भोज ही सबसे शक्तिशाली शासक था और भोज के बाद महेंद्रपाल, महिपाल प्रमुख शासक हुए थे। क्लियर? ये आपका गुर्जर प्रतिहार वंश हो गया। अब हम देखते हैं पाल वंश। गुर्जर प्रतिहारों की भांति बंगाल में गोपाल ने एक ऐसे राजशक्ति को जन्म दिया जिसने वहां के दशकों से चली आ रही अराजकता को समाप्त किया। गोपाल के बाद उनका पुत्र उत्तराधिकारी धर्मपाल पाल वंश का राजा हुआ। धर्मपाल की मृत्यु के पश्चात उनका सुयोग पुत्र देवपाल पाल वंशी गद्दी पर बैठा। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्या सुनना है कि जो पाल वंश का शासक, सबसे महत्वपूर्ण शासक गोपाल ने एक ऐसी शक्तिशाली राजशक्ति को जन्म दिया था जिसने वहां के दशकों से चली आ रही अराजकता को समाप्त किया। और यहाँ पर बस आपको ये ध्यान देना कि गोपाल का जो भी उत्तराधिकारी है वो धर्मपाल है और धर्मपाल का उत्तराधिकारी देवपाल पाल वंशी गद्दी पर बैठता है। अब यहाँ पर देखिए नंबर तीसरे पर हम देखते हैं नंबर तीसरे पर है चहमान वंश। चहमान वंश का उदय शाकंभरी में हुआ था। चहमान के प्रारंभिक राजाओं में वासुदेव एवं गुवक के नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय। चहमान वंश का सबसे प्रसिद्ध तथा अंतिम शक्तिशाली राजा पृथ्वीराज तृतीय ग्यारह से ग्यारह सौ तिरानवे था और इसके राजकवि चंद्रवरदाय ने पृथ्वीराज रासो नामक अपभ्रंश महाकाव्य की रचना की थी। तो दोस्तों, पृथ्वीराज चौहान के विषय में आप लोगों ने सुना होगा। तो पृथ्वीराज चौहान का ही जो राजकवि था उसका नाम चंद्रवरदाई था और ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी के तराइन युद्ध में, द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज पराजित हो गया था और अजमेर तथा दिल्ली दोनों ही तुर्कों के कब्जे में आ गए थे। तो इस प्रकार चहमान सत्ता का अंत हो गया था। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ था, जिसमें पृथ्वीराज चौहान विजयी हुए थे। और तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में गोरी और चौहान के बीच हुआ था, इसमें गोरी विजयी हुआ था। क्लियर? पहले युद्ध में गोरी हार जाता है, लेकिन दूसरे युद्ध में यानी कि ग्यारह सौ बानवे में जो होता है उसमें गोरी विजयी होता है। ये ग्यारह सौ बानवे होगा, तिरानवे नहीं, ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे में तराइन के प्रथम और द्वितीय युद्ध लड़े जाते हैं, जिसमें द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज हार जाते हैं। आगे हम देखते हैं चंदेल वंश। यहाँ पे देखिए चंदेल वंश। चंदेल वंश के शासकों की राजनीतिक शक्ति वहीं उदय हुई जहां आजकल बुंदेलखंड है। तो चंदेल वंश से संबंधित है बुंदेलखंड, जो वर्तमान में बुंदेलखंड है, खजुराहो उनकी राजधानी थी। इस वंश का सर्वप्रथम राजा नन्नुक हुआ। चंदेल वंश का अंतिम शक्तिशाली राजा परमर्दिक या परमल थे। तो दोस्तों यहाँ पर सर्वा सर्वप्रथम जो राजा बना था वो नन्नुक हुआ था और चंदेल वंश के अंतिम शक्तिशाली राजा परमर्दिक या परमल थे। इनके समय में अजमेर के चौहान राजा पृथ्वीराज ने आक्रमण किया। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कालिंजर पर आक्रमण किया। परमार्दिक ने उनका घोर विरोध किया था, किंतु अंत में उसे हार माननी पड़ी। इस प्रकार चंदेल राजवंश का अंत हुआ था। क्लियर? तो दोस्तों ये हमने यहाँ पे आपके प्रमुख चार राजपूत वंशों के विषय में देखा। अब हम देखते हैं, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे भारत में इस्लाम धर्म के उदय पर प्रकाश डालना है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा कि हमारा ये प्रयास आपको कैसा लगता है। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हमारे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।